फ्रेंड्स, आपके लिए एक वैद्युत चालन नया चैप्टर लेकर आया हूँ, ठीक है ना। तो चलिए इसको शुरू करते हैं। इसमें आता है सर्वप्रथम वैद्युत धारा। कोई पूछेगा कि वैद्युत धारा किसे कहते हैं, तो आवेश प्रवाह की दर को वैद्युत धारा कहते हैं। इसे आई से इंडिकेट करते हैं। आई इक्वल टू होता है क्यू बाई टी और I equal to N E by T. Q equal to होता है N E, N equal to इलेक्ट्रॉनों की संख्या, ई इक्वल टू इलेक्ट्रॉन पे आवेश, ठीक है ना। चलिए अब वैद्युत धारा का मात्रक देखते हैं। वैद्युत धारा का मात्रक जो होता है कूलाम प्रति सेकंड। क्यू का मात्रक क्या होता है? कूलाम, और टी का मात्रक सेकंड, यानी कूलाम प्रति सेकंड होता है, जिसे एम्पियर भी कहते हैं। अब आती है बात कि एक एम्पियर किसे कहते हैं। तो एक एम्पियर की परिभाषा सुनिए। यदि किसी चालक में एक कूलाम आवेश एक सेकंड तक प्रवाहित की जाए तो चालक में बहने वाली धारा एक एम्पियर कहलाता है, ठीक है ना। क्यू इक्वल टू क्या होता है? एन ई, और क्यू इक्वल टू वन कर दें तो N into one point six into ten to power minus उन्नीस ई का वैल्यू होता है। तो एन बराबर क्या हो गया यहाँ पे, एन बराबर क्या हो जाएगा six point two five into ten to the power eighteen electron, ठीक है ना। तो अब हम इसके हिसाब से बोल सकते हैं, यदि किसी चालक के किसी अनुप्रस्थ परिच्छेद क्षेत्रफल से six point two five into ten to the power अट्ठारह इलेक्ट्रॉन प्रति सेकेंड गुजर रहे हो तो चालक में बहने वाली धारा एक एम्पियर कहलाती है। अब देखिए विद्युत धारा के प्रकार। विद्युत धारा दो प्रकार की होती है, एक होती है दिष्ट धारा और एक होती है प्रत्यावर्ती धारा, ठीक है ना। तो दिष्ट धारा देखिए, दिष्ट धारा ऐसी धारा जिसका परिमाण और दिशा समय के साथ साथ नियत रहता है, दिष्ट धारा कहलाता है। देखिए आई और टी के ग्राफ खींचे तो समय के साथ साथ इसके समय के साथ साथ नियत रह रहा है, ठीक है ना, जिसका परिमाण और दिशा। देखिए अब प्रत्यावर्ती धारा की बात करते हैं। प्रत्यावर्ती धारा ऐसा धारा जिसका परिमाण और दिशा समय के साथ साथ बदलता रहता है और एक निश्चित समय अंतराल के बाद उसी परिमाण और दिशा के साथ पुनरावृत्ति होती है, तो इस धारा को प्रत्यावर्ती धारा कहते हैं। देखिए आई और टी का ग्राफ है, इस समय के साथ साथ ये बदलती रहती है, लेकिन फिर यहाँ से एक निश्चित आवृत्ति के साथ फिर यही आकार ले लेती है। इसे हम क्या कहते हैं? प्रत्यावर्ती धारा कहते हैं। अब देखिए विद्युत धारा का अदिश राशि होना, विद्युत धारा अदिश राशि क्यों है? कोई पूछेगा विद्युत धारा अदिश राशि क्यों है, तो बताएंगे कि विद्युत धारा में परिमाण के साथ साथ दिशा भी होती है, परंतु यह सदिश राशि नहीं है, क्योंकि विद्युत धारा त्रिभुज के सदिश योग के नियम का अनुपालन अनुपालन जो नहीं करती है, ठीक है ना, इसलिए विद्युत धारा को अदिश राशि कहते हैं। अब देखिए इलेक्ट्रॉन गैस, इलेक्ट्रॉन गैस किसे कहते हैं? कोई पूछेगा कि इलेक्ट्रॉन गैस किसे किसे कहते हैं, तो धातुओं में मुक्त इलेक्ट्रॉन अनियमित रूप से गति करते रहते हैं। ये इलेक्ट्रॉन उसी प्रकार व्यवहार करते हैं जिस प्रकार प्रत्यास्थ बर्तन में रखे हुए गैस के अणु व्यवहार करते हैं, ठीक है ना, इसलिए इलेक्ट्रॉनों के इस समूह को इलेक्ट्रॉन गैस कहते हैं, ठीक है ना। चलिए ऊष्मीय वेग, तो उष्मीय वेग के बारे में जान लेते हैं। तो उष्मीय वेग मुक्त इलेक्ट्रॉन धातु के स्थिर आयनों के बीच खाली स्थान में उच्च वेग ten to the power five metre प्रति सेकंड से अनियमित रूप से गति करते हैं। इस वेग को क्या कहते हैं? उष्मीय वेग कहते हैं। गैस के अणुओं की, अणुओं का औसत उष्मीय वेग शून्य होता है, ठीक है ना। जैसे देखिए यहाँ पे mu one plus mu two plus mu three plus mu four plus dot dot mu one upon N equal to zero होता है, ठीक है ना। औसत उष्मीय वेग शून्य होता है। कोई पूछेगा कि अनुमान, अनुगमन वेग या अपवाह वेग किसे कहते हैं, तो हम बताएंगे यदि किसी चालक को बैटरी द्वारा विभवांतर आरोपित किया जाए तो मुक्त इलेक्ट्रॉन तार की लंबाई के अनुदिश उच्च विभव वाले सिरे की ओर एक नियत सूक्ष्म वेग से अनुगमन करते हैं। इस वेग को हम क्या कहते हैं? अनुगमन वेग या अपवाह वेग कहते हैं। इसे वीडी से इंडिकेट करते हैं, ठीक है ना। अब अपवाह वेग तथा वैद्युत धारा में संबंध कैसे ज्ञात करेंगे, तो देखिए, माना किसी चालक के अनुप्रस्थ परिच्छेद का क्षेत्रफल ए है, तार की एकांक आयतन में मुक्त इलेक्ट्रॉनों की संख्या एन है। देखिए अनुप्रस्थ परिच्छेद का क्षेत्रफल ए इसका और तार की एकांक आयतन में मुक्त इलेक्ट्रॉनों की संख्या एन है। तो अब हम क्या करेंगे, एक सेकंड में इलेक्ट्रॉनों द्वारा घेरा गया आयतन जो होगा ए वी डी होगा एरिया, और ये है वी डी यानी कि अनुगमन वेग, एरिया इंटू अनुगमन वेग, ठीक है ना। तो एक सेकंड में अनुप्रस्थ परिच्छेद क्षेत्रफल परिच्छेद से होकर गुजरने वाले इलेक्ट्रॉनों की संख्या क्या हो जाएगी, एन से मल्टीप्लाइड कर देंगे तो N into A V D होगा। इसी तरह टी सेकंड में अनुप्रस्थ परिच्छेद से होकर गुजरने वाले इलेक्ट्रॉनों की संख्या तो टी से मल्टीप्लाई कर देंगे N A V D T. इसी तरह टी सेकंड में अनुप्रस्थ परिच्छेद से होकर गुजरने, गुजरने वाली आगे में गुजरने वाली आवेश की मात्रा, यहाँ पर मैं दिखा रहा हूँ आपको, गुजरने वाली आवेश की मात्रा Q equal to क्या होगा, N A V D T E, ठीक है ना। आवेश की मात्रा तो ई से मल्टीप्लाई कर देंगे तो Q equal to क्या हो जाएगा, N E A V D T E. तो I equal to हम जानते हैं कि क्यू बाई टी होता है, तो I equal to क्या हो जाएगा, N A V D T E, Q का वैल्यू यहाँ से रख देंगे अपन टी, तो I equal to क्या हो जाएगा, N E A V D. ये आपका एक formula हो गया। अब चलिए धारा घनत्व, कोई पूछेगा धारा घनत्व किसे कहते हैं, तो किसी चालक में किसी बिंदु के प्रति एकांक क्षेत्रफल के लंबवत गुजरने वाली वैद्युत धारा को धारा घनत्व कहते हैं। इसे जे से इंडिकेट करते हैं। क्या बोलेंगे, किसी चालक में किसी विद्युत किसी बिंदु के प्रति एकांक क्षेत्रफल के लंबवत गुजरने वाली वैद्युत धारा को धारा घनत्व कहते हैं। इसे जे से इंडिकेट करते हैं। जैसे जे इक्वल टू क्या होता है, आई बाई ए। ये भी formula है, याद कर लीजिएगा। अब देखिए धारा घनत्व का मात्रक एवं बीमा कैसे फाइंड करेंगे, तो धारा घनत्व का मात्रक एवं बीमा we know that कि J equal to I by A होता है।
तो एसआई पद्धति में धारा घनत्व की जो बीमा होगी एम्पियर, आई का एम्पियर और ए का पर मीटर स्क्वायर, तो एम्पियर प्रति मीटर स्क्वायर, यानी कि धारा घनत्व की बीमा जो होगी ए एल माइनस टू। अब चलिए धारा घनत्व तथा अनुगमन वेग में संबंध कैसे ज्ञात करेंगे, तो हम जानते हैं कि J equal to I by A होता है और I equal to क्या होता है, एन ई ए वी डी, ठीक है ना, हमने अभी प्रूव करा पीछे में। तो जे इक्वल टू क्या हो जाएगा, आई का वैल्यू रख दीजिए यहाँ से, N E A V D upon A, तो जे इक्वल टू क्या हो जाएगा, एन ई वी डी, ठीक है ना। अब चलिए गतिशीलता, गतिशीलता किसे कहते हैं इसके बारे में जान लेते हैं। तो अनुगमन वेग तथा वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता के अनुपात को गतिशीलता कहते हैं। इसे म्यू से इंडिकेट करते हैं। म्यू इक्वल टू क्या होता है, V D upon E. S I पद्धति में गतिशीलता का जो मात्रक होता है मीटर स्क्वायर प्रति वोल्ट इंटू सेकेंड होता है, ठीक है ना, वोल्ट इंटू सेकेंड होता है। अब चलिए वैद्युत प्रतिरोध, किसी चालक के सिरों के बीच का विभवांतर तथा वैद्युत धारा के अनुपात को क्या कहते हैं, वैद्युत प्रतिरोध कहते हैं। इसे आर से इंडिकेट करते हैं। आर इक्वल टू क्या होता है, वी अपान आई, ठीक है ना। अब चलिए वैद्युत प्रतिरोध का मात्रक एवं बीमा कैसे फाइंड करेंगे, तो एसआई पद्धति में वैद्युत प्रतिरोध का जो मात्रक होता है वोल्ट प्रति एम्पियर होता है। ये भी का क्या हो जाएगा वोल्ट और आई का हो जाएगा एम्पियर, यानी कि वोल्ट प्रति एम्पियर, जिसे हम क्या कहते हैं ओम भी कहते हैं, ठीक है ना। अब चलिए आर की बीमा, भी की बीमा जो होती है M L two T minus two upon A T, और ये इसका जो होगा वोल्ट प्रति मीटर आर की बीमा हो जाएगी प्रति अपान ए हो जाएगा, आई का वैल्यू ए, ठीक है ना। तो M L two A minus two T minus three हो जाएगा। तो अब देखिए एक और देख लेते हैं, एक मेगा ओम जो होता है ten to the power six ohm होता है और एक माइक्रो ओम इक्वल टू क्या होता है ten to the power minus six ohm, ठीक है ना, इसे याद कर लीजिएगा। अब चलिए कोई पूछेगा वैद्युत चालकता किसे कहते हैं, तो वैद्युत प्रतिरोध के व्युत्क्रम को क्या कहते हैं, वैद्युत चालकता कहते हैं, ठीक है ना। वैद्युत चालकता का मात्रक ओम इनवर्स या महो, मोह अथवा साइमन होता है, ठीक है ना। वैद्युत चालकता की बीमा जो होती है M minus one L minus two A two T power three होती है, ठीक है। चलिए अब ओम का नियम हम इसके लिए प्रूव करते हैं। ओम बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ओम का नियम, ठीक है ना। तो आइए देखते हैं इसके बारे में। यदि किसी चालक की भौतिक अवस्था न बदले तो चालक के सिरों के बीच का विभवांतर उसमें बहने वाली धारा के क्या होती है, अनुक्रमानुपाती होती है, ठीक है ना। भी प्रोपोर्शनल टू आई, इसी तरह और प्रोपोर्शनल हटाएंगे तो V equal to R I, R जो है कांस्टेंट है तो आर इक्वल टू क्या हो जाएगा, भी अपान आई हो जाएगा, ठीक है ना।
इसको आप याद कर लीजिएगा, R equal to V upon I. अब देखिए इस नियम के अनुसार V तथा I के बीच ग्राफ खींचने पर क्या होता है, सदैव एक सीधी रेखा प्राप्त होती है। यह नियम केवल धातु चालकों के लिए सत्य है, ठीक है ना। ये I और V के बीच ग्राफ खींचेंगे तो धातु चालकों के लिए सीधी रेखा प्राप्त होगी, ठीक है ना। अब चलिए अपवाह वेग के आधार पर ओम के नियम का प्रतिपादन कैसे करेंगे, ठीक है ना। तो हम जानते हैं कि I equal to N E V D होता है, इक्वेशन फर्स्ट माने। अब E equal to V by क्या होता है, एल होता है, E equal to V by D या एल, ठीक है ना। और एफ इक्वल टू क्या होता है, क्यू ई, ठीक है ना। तो एफ इक्वल टू क्या हो जाएगा, E into V by L, equation second मान लिया, by Newton second law. Newton second law क्या होता है, F equal to M A होता है, इसको हमने इक्वेशन थर्ड मान लिया। अब हम क्या करेंगे, from equation second and third A equal to क्या हो जाएगा, E V upon M L हो जाएगा। इक्वेशन सेकंड और थर्ड का तुलना कंपेयरिंग करेंगे। अब देखिए माना कि वैद्युत क्षेत्र की अनुपस्थिति में ऊष्मीय वेग U mu one mu U one U two U three U N है तथा वैद्युत क्षेत्र लगाने पर उनका ऊष्मीय वेग क्या हो जाएगा, U one plus A T one A tau one plus U two A tau two और U three A tau three dot dot U N A tau three T I N हो जाएगा, ठीक है ना। तो वी डी इक्वल टू क्या होता है, वी डी इक्वल टू क्या हो जाएगा, ऊष्मीय वेग अपान एन हो जाएगा। तो U one plus A tau one U two plus A tau two इसी तरह जोड़ते जोड़ते अपान एन कर देंगे। तो वी डी इक्वल टू क्या हो जाएगा, U one U two U three को एक जगह रखें, U one plus U two plus U three plus U N upon N हो जाएगा और A tau one plus tau two plus tau three upon N को एक जगह रखें। तो वी डी इक्वल टू ये क्या हो जाएगा, इसका वैल्यू जीरो होता है उस, ठीक है ना। तो और जीरो और प्लस ए टा वन इसका हो जाएगा ए टा, पूरा को हम टा मान लिए, T one tau one two tau two tau three को, तो वी डी इक्वल टू क्या हो जाएगा, ए टा, समझ में आ रहा है। तो आगे क्या करेंगे, वी डी इक्वल टू क्या हो जाएगा, E V tau upon M L, A equal to E V upon M L हम वहाँ से निकालेंगे। इक्वेशन सेकेंड एंड थर्ड से प्रूव करे थे, तो ई वी टा अपान एम एल हो जाएगा। अब क्या करेंगे, putting the value of V D in equation first first, तो इक्वेशन फर्स्ट में डालेंगे तो आई इक्वल टू क्या हो जाएगा, N E A E V T tau upon M L, तो M L upon N E square A tau equal to V upon I, तो वी अपान एल जो होगा, सॉरी वी अपान आई जो होगा, एम एल अपान में N E square A tau, if temperature is constant then M L upon में एन ई स्क्वायर ए टा जो होगा कांस्टेंट हो जाएगा, टेम्परेचर कांस्टेंट तो एम एल अपान में N E square eta constant हो जाएगा, तो एम एल अपान में एन ई स्क्वायर एटा जो होगा आर के हो जाएगा, देन क्या हो जाएगा V upon I is equal to R, hence proved हो गया ये ओम का नियम, ठीक है ना।
अब चलिए चलते हैं विशिष्ट प्रतिरोध अथवा इसे प्रतिरोधकता भी कहते हैं। किसी चालक के भीतर किसी बिंदु पर वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता तथा धारा घनत्व के अनुपात को क्या कहते हैं? विशिष्ट प्रतिरोध कहते हैं। इसे रो से इंडिकेट करते हैं। रो इक्वल टू क्या होता है? ई बाई जे, ठीक है ना। ई इक्वल टू क्या होता है? हम जानते हैं कि we by L होता है और जे इक्वल टू क्या होता है? आई बाई ए। तो हम यहाँ पर पुट करेंगे ई और जे का वैल्यू, तो रो इक्वल टू क्या हो जाएगा? वी एल अपान में आई अपान ए, ठीक है ना। वी बाई एल अपान में आई अपान ए, तो रो इक्वल टू क्या हो जाएगा? V upon I into A upon L. तो रो इक्वल टू क्या हो जाएगा? वी अपान आई को क्या लिख सकेंगे? आर लिख देंगे, ठीक है ना, और इंटू ए बाई एल, यानी कि आर कांस्टेंट होता है, तो रो प्रोपोर्शनल टू क्या होगा? ए अपान एल, ठीक है ना, rho proportional to A upon L. अर्थात हम लिख बोल सकते हैं कि विशिष्ट प्रतिरोध अनुप्रस्थ परिच्छेद के क्षेत्रफल के अनुक्रमानुपाती तथा उसकी लंबाई के व्युत्क्रमानुपाती होता है। क्षेत्रफल का अनुपाती तथा लंबाई के व्युत्क्रमानुपाती, ठीक है ना। अगेन हम क्या करेंगे, आर इक्वल टू क्या हो जाएगा? Rho into L by A होगा, तो रो इक्वल टू क्या हो जाएगा? कांस्टेंट, तो R proportional to L by A. अतः वैद्युत प्रतिरोध चालक की लंबाई की अनुक्रमानुपाती तथा उसके अनुप्रस्थ परिक्षेत्र के क्षेत्रफल के व्युत्क्रमानुपाती होता है, ठीक है ना। अब चलिए विशिष्ट प्रतिरोध का मात्रक हम एवं बीमा कैसे फाइंड करेंगे। तो एसआई पद्धति में विशिष्ट प्रतिरोध का मात्रक ओम इंटू मीटर होता है और विशिष्ट प्रतिरोध की बीमा जो होती है M L three T minus three A minus two होता है। अब चलिए धातु के विशिष्ट प्रतिरोध पास्कल के पदों में रो इक्वल टू क्या होता है? R into A by L और आर इक्वल टू क्या होगा? एम एल अपान में एन स्क्वायर एटा, अभी अभी प्रूफ किया हमने। तो रो इक्वल टू क्या होगा? एम एल अपान में एन स्क्वायर एटा, आर का वैल्यू रख दिया इंटू ए अपान एल, तो रो इक्वल टू क्या हो जाएगा? एम अपान में एन स्क्वायर ए टा, ठीक है ना। अब चलिए विशिष्ट चालकता की बात कर रहे हैं। विशिष्ट चालकता में क्या होगा? विशिष्ट प्रतिरोध के व्युत्क्रम को विशिष्ट चालकता कहते हैं, इसे सिग्मा से इंडिकेट करते हैं, sigma equal to one upon rho, ठीक है ना। अब चलिए विशिष्ट चालकता का मात्रक एवं बीमा, तो हम क्या लिखेंगे? एसआई पद्धति में विशिष्ट चालकता का मात्रक ओम इंटू मीटर यूनिवर्स होता है, ठीक है, तथा इसकी बीमा जो होती है M minus one L minus three T three A to the power two होती है। विशिष्ट चालकता तथा धारा घनत्व में संबंध, इसको भी देख लेते हैं। तो सिग्मा इक्वल टू क्या होता है? वन बाई रो, और रो इक्वल टू होता है ई बाई जे, तो सिग्मा इक्वल टू क्या हो जाएगा? One by E by J, ठीक है ना। रो का वैल्यू यहाँ पर रख देंगे।
तो क्या हो जाएगा, सिग्मा इक्वल टू क्या हो जाएगा, जे अपान ई हो जाएगा। तो जे इक्वल टू क्या हो जाएगा, सिग्मा इंटू ई, यानी कि धारा घनत्व इक्वल टू क्या होगा, विशिष्ट चालकता इंटू वैद्युत क्षेत्र, ठीक है। अब चलिए ओमी परिपथ, ओमी परिपथ किसे कहते हैं? ऐसा परिपथ जो ओम के नियमों का पूर्णतः पालन करता है ओमी परिपथ कहलाता है, ठीक है। ओमी परिपथ में भी तथा आई का अनुपात सदैव नियत होता है, ठीक है। अब चलिए ओमी परिपथ में भी तथा आई के बीच खींचा गया वक्र सदैव एक सीधी रेखा होती है। यह परिपथ धात चालकों के लिए होता है, ठीक है ना। आई तथा भी के बीच ग्राफ खींचा तो ये सदा सीधी रेखा प्राप्त होगी जो चालक के लिए ही सत्य है, ठीक है। अब अनओमी परिपथ किसे कहते हैं इसके बारे में जानते हैं। तो ऐसा परिपथ जो ओम के नियमों का पूर्णतः पालन नहीं करता है अनओमी परिपथ कहलाता है। अनओमी परिपथ में भी तथा आई का अनुपात निरंतर परिवर्तनशील होता है। अनओमी परिपथ में भी तथा आई के बीच ग्राफ खींचा गया वो ग्राफ जो होता है वक्र के रूप में होता है। ये देख रहे हैं आई तथा भी के, के बीच में खींचा गया ग्राफ एक वक्र के रूप में, जैसे टार्च का बल्ब ऐसा एक वक्र के रूप में, ठीक है ना, होता है। अब चलिए गत्यात्मक प्रतिरोध, कोई पूछे गत्यात्मक प्रतिरोध किसे कहते हैं, तो किसी अन्य ओमी परिपथ के विभवांतर में सूक्ष्म परिवर्तन डेल्टा भी करने के कारण धारा में सूक्ष्म परिवर्तन डेल्टा आई हो तो डेल्टा भी तथा डेल्टा आई के अनुपात को गत्यात्मक प्रतिरोध कहते हैं, ठीक है ना। आई और भी के बीच में हमने क्या करा, ग्राफ खींचा, आई और भी के बीच में ग्राफ खींचा, और ये जो है एक पॉइंट पी है और एक क्यू है, इसके बीच में डेल्टा भी हो गया और ये एक क्यू से एस में डेल्टा आई बढ़ा तो, तो गत्यात्मक प्रतिरोध जो होगा R small R P equal to delta V upon delta I. तो गत्यात्मक प्रतिरोध जो होगा डेल्टा भी क्या माने हैं, P Q upon delta I यानी कि क्यू एस, यानी कि P Q upon Q S. तो गत्यात्मक प्रतिरोध जो होगा delta V upon delta I is equal to P Q upon Q S, ठीक है। अब देखिए प्रतिरोध की ताप पर निर्भरता, आर इक्वल टू होता है एम एल एम एल अपान में एन स्क्वायर एटा, तो R proportional to one by tau हो जाएगा। और हम जानते हैं कि tau equal to lambda upon V R M S होता है, तो आर प्रोपोर्शनल टू क्या हो जाएगा, V R M S upon lambda, तो V R M S is proportional to क्या हो जाएगा, रूट में टी, तो प्रतिरोध ताप पर निर्भर करता है, ठीक है ना। आर टी इक्वल टू हम जानते हैं क्या R naught plus R naught into one plus alpha T होता है, तो अल्फा इक्वल टू क्या होगा यहाँ पे वन बाई दो सौ तिहत्तर, ठीक है। तो आर टी इक्वल टू क्या हो जाएगा, R naught one plus T upon में दो सौ तिहत्तर।
ठीक है। तो आर टी इक्वल टू क्या हो जाएगा, आर नाट दो सौ तिहत्तर प्लस टी अपान दो सौ तिहत्तर, यानी कि आर टी जो होगा आर not into T अपान दो सौ तिहत्तर, R T proportional to T, अर्थात प्रतिरोध ताप के अनुक्रमानुपाती होता है। तो अल्फा इक्वल टू क्या हो जाएगा, R T minus R naught upon R naught into T. ये भी एक फार्मूला है, याद कर लीजिएगा। अब देखिए H equal to V I T upon में four point two is equal to I R I square R T upon में four point two is equal to V square upon R into T upon में फोर पॉइंट टू, ठीक है ना। अब देखिए वैद्युत शक्ति अथवा वैद्युत सामर्थ्य ये कैसे फाइंड करेंगे। चलिए वैद्युत ऊर्जा व्यय होने की दर को क्या कहते हैं, वैद्युत शक्ति अथवा वैद्युत सामर्थ्य कहते हैं। इसे पी से हम इंडिकेट करते हैं। हम जानते हैं कि P equal to W by T होता है, तो पी इक्वल टू क्या हो जाएगा, V I T upon T, तो पी इक्वल टू क्या हो जाएगा, वी आई, समझ में आ रहा है। तो पी इक्वल टू क्या हो जाएगा, I square R T upon small T, तो पी इक्वल टू क्या हो जाएगा, यहाँ से टी से टी कैंसिल, यानी कि P equal to I square R हो जाएगा, या फिर P equal to V square by R T into T, ठीक है ना। तो यहाँ से टी टी कैंसिल हो जाएगा, तो पी इक्वल टू क्या हो जाएगा, वी स्क्वायर अपान आर भी हो सकता है। ये भी याद कर लीजिएगा, P equal to I square R और P equal to V square upon R और P equal to V I भी होता है, पीछे बताया। इस फार्मूले का हमने कोष्टक में डाल दिया, P equal to V I, I square R और वी स्क्वायर बाई आर. ये फार्मूला बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ठीक है ना। इस पर क्वेश्चन बन जाते हैं। चलिए अब वैद्युत सामर्थ्य का मात्रक क्या होता है इसके बारे में जान लेते हैं। तो एम के पद्धति में वैद्युत सामर्थ्य का मात्रक जूल प्रति सेकंड, जिसे वाट भी कहते हैं, इसके अन्य मात्रक किलोवाट, मेगावाट तथा अश्वशक्ति भी होता है, ठीक है ना। तो देख लेते हैं क्या होता है, किसका मतलब। एक किलोवाट बराबर ten to the power three watt, एक मेगावाट बराबर ten to the power six watt और एक अश्वशक्ति बराबर सात सौ छियालीस वाट होता है, ठीक है ना। अब चलिए किलोवाट घंटा किसे कहते हैं, कोई पूछेगा तो बताएंगे। जूल ऊर्जा की बहुत छोटा मात्रक होता है। घरों में व्यय होने वाली अथवा औद्योगिक पैमाने पर व्यय होने वाली वैद्युत ऊर्जा को किलोवाट इंटू घंटा में मापते हैं। इसे बोर्ड ऑफ ट्रेड यूनिट भी कहते हैं, जिसे साधारण बोलचाल की भाषा में यूनिट भी कहते हैं। अब यूनिटों की संख्या ज्ञात करनी हो तो क्या लिखेंगे, वाट गुणे घंटा अपान में एक हज़ार। क्या लिखेंगे, वाट गुणे घंटा अपान एक हज़ार। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट फार्मूला है, इसे आप याद कर लीजिएगा। अब चलिए हम प्रतिरोधों का संयोजन करते हैं, ठीक है ना, श्रेणी क्रम और समांतर क्रम। प्रतिरोध के संयोजन दो प्रकार से होता है, श्रेणी और समांतर, ठीक है ना। तो श्रेणी क्रम में जो होता है, श्रेणी क्रम में हमने प्रतिरोध को जोड़ा R one, R two, R three, तो श्रेणी क्रम में धारा समान होती है और समांतर क्रम में विभव समान होता है। ये हमेशा ही आप याद कीजिएगा, रखिएगा, ठीक है ना। तो ये वी वन है, R one V one, R two V two, R three V three, ठीक है ना। तो श्रेणी क्रम में जो होता है, श्रेणी क्रम में प्रतिरोधों को जोड़ने के लिए पहले क्या करते हैं, प्रतिरोध के दूसरे सिरे को दूसरे प्रतिरोध के पहले सिरे से जोड़ते हैं, ठीक है ना।
जोड़ते हैं। तत्पश्चात दूसरे प्रतिरोध के दूसरे सिरे को तीसरे प्रतिरोध के पहले सिरे से जोड़ते हैं। पहले सिरे के पहले प्रतिरोध को दूसरे सिरे के पहले पहले सिरे के दूसरे प्रतिरोध को दूसरे सिरे के पहले पहले पॉइंट से हमने जोड़ दिया। तत्पश्चात दूसरे प्रतिरोध के दूसरे सिरे को, दूसरे प्रतिरोध का ये दूसरा सिरा है, तीसरे प्रतिरोध के पहले सिरे से हमने जोड़ दिया, ठीक है ना। इसी प्रकार जोड़ते चले जाते हैं। अंत में पहले प्रतिरोध के पहले सिरे को, ये पहला प्रतिरोध है, इसके पहले सिरे को तथा अंतिम प्रतिरोध के दूसरे सिरे को, ये अंतिम प्रतिरोध है, इसके दूसरा सिरा ये है, को एक बैटरी से जोड़ देते हैं, एक बैटरी से जोड़ देते हैं। यहाँ पर बैटरी, एक बैटरी से जोड़ देते हैं, ठीक है ना। अब हम जानते हैं कि we one equal to क्या होता है, I R one, और we to equal to क्या होता है, I R to. इसी तरह we three equal to क्या हो जाएगा, I R three. तो V equal to, total V equal to क्या हो जाएगा, I R one plus I R two plus I R three, ठीक है। तो we equal to क्या हो जाएगा, I R one plus R two plus R three, इसको इक्वेशन फर्स्ट मान लिए। अब यदि तुल्य प्रतिरोध आर हो तो we equal to क्या हो जाएगा, I R, इसको इक्वेशन सेकंड मान लिया। From equation first and second prove करा था I R equal to क्या हो जाएगा, I into R one plus R two plus R three, यानी कि आई से आई दोनों तरफ कैंसिल हो जाएगा, ठीक है। आई से आई दोनों तरफ कैंसिल, तो आर इक्वल टू क्या हो जाएगा, R one plus R two plus R three. इसी तरह आप समांतर क्रम में प्रतिरोधों का संयोजन करेंगे तो क्या हो जाएगा, ये देखिए, ये एक बैटरी से जुड़ा और एक R one R two R three, R one R two R three, ठीक है ना। इसमें I one धारा जाएगी, इसमें आई टू धारा जाएगी, इसमें I three, ठीक है ना। और तो समांतर क्रम में सभी प्रतिरोधों के पहले सिरे को, सभी प्रतिरोध के जो पहला सिरा है एक बिंदु से एक बिंदु से जोड़ दिया तथा दूसरे सिरे को अन्य बिंदु से जोड़ देते हैं। दूसरे सिरे के तीनों प्रतिरोधों को एक पॉइंट से जोड़ेंगे और तथा एक अन्य बिंदु से जोड़ देते हैं। तत्पश्चात उन दोनों बिंदुओं को एक सेल से जोड़ देते हैं। देखिए ये एक सेल लगा हुआ है, सेल से जोड़ दिया। अब क्या जानते हैं कि I one equal to V upon R one, समांतर क्रम में विभव समान होता है, तो I one equal to V upon R one, I two equal to V upon R two, I three equal to V upon R three. Total I जोड़ेंगे तो क्या हो जाएगा, I equal to I one plus I two plus I three, यानी कि I equal to V upon R one plus V upon R two plus V upon R three. तो I equal to क्या होगा, V into one upon R one plus one upon R two plus one upon R three हो जाएगा। अब यदि तुल्य प्रतिरोध आर हो तो क्या लिखेंगे, I equal to V upon R, इसको इक्वेशन सेकंड माने। From equation first and second V by R equal to क्या हो जाएगा, V into one by R one plus one by R two plus one by R three. तो one by R equal to क्या हो जाएगा, one by R one plus one by R two plus one by R three, ठीक है। तो इसी के चैप्टर, इसी के साथ यह चैप्टर समाप्त हुआ। मिलते हैं अगले वीडियो में। और आपको ये मेरी वीडियो पसंद आए तो कृपया लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें चैनल को। चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना, ठीक है। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, जय हिंद।